इंटरव्यू में कई बार आपसे पूछे जाते हैं कि SMT machine आपने किस किस कंपनी का देखा है, और या फिर कई बार पूछे जाते हैं कि जहां आप वर्क करते थे, जॉब करते थे, वहां किस कंपनी की SMT machine लगी हुई थी। होना है आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कौन कौन सी कंपनी की SMT machine आती है मुख्य रूप से और सबके बारे में बताएंगे। तो आज की इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, जो पहली मशीन आती है वो यामाहा यामाहा कंपनी की आती है। यामाहा मोटर्स जो है ये SMT machine बनाती है और काफी पॉपुलर है मार्केट के अंदर। और यह जो यामाहा कंपनी है ये खास करके जापान की कंपनी है और यह मार्केट के अंदर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी से चल रही है और ये पहली कंपनी है यामाहा SMT machine बनाने वाली। और दूसरी कंपनी की अगर हम बात करें तो ये फ्यूजी है, F U Z J I, Fuji corporation. ये काफी ज्यादा पॉपुलर ये फ्यूजी कंपनी है और मार्केट के अंदर मोस्टली कंपनी जो SMT machine की है वो फ्यूजी की मिलने देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये जो फ्यूजी है प्रिंटर भी बनाती है और माउंटर भी बनाती है, तो इसलिए ये काफी पॉपुलर है। इसके बाद खास करके बात करें तो ये जो फ्यूजी कंपनी है वो जापान से है और मार्केट के अंदर काफी टाइम से उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी से ही मार्केट के अंदर ये लीड कर रही है, तो काफी पॉपुलर है आज के टाइम में ये फ्यूजी। और मोस्टली आप लोगों को देखने को मिल जाएगा ये फ्यूजी कंपनी की मशीन है। और इसके बाद जो है पैनासोनिक जो है काफी ज्यादा ये भी पॉपुलर है मार्केट के अंदर पैनासोनिक। और ये SMT machine काफी सारी कंपनी में आपको SMT machine पैनासोनिक की देखने को मिल जाएगी बहुत ही आसानी से। और ये भी मार्केट के अंदर काफी ज्यादा पॉपुलर है। और ये पैनासोनिक की अगर हम बात करें तो ये भी जापान की कंपनी है और मार्केट के अंदर काफी पुरानी कंपनी है, उन्नीस सौ अठारह से ही ये रन कर रही है। इसके बाद अगर हम बात कर लें तो जुकी, ये जुकी जो है ये भी काफी पॉपुलर है और खास करके बड़ी बड़ी कंपनियां जो है ये जुकी का SMT machine यूज करती है अपने मैन्युफैक्चरिंग पर्पस के लिए। और ये मार्केट के अंदर जो उन्नीस सौ अड़तीस से ही रन कर रही है। ये कंपनी अदर अदर चीजें बनाती थी, बाद में चल के SMT machine भी बनाने लगी और ये भी जापान की कंपनी ही है। और इसके बाद अगर हम बात कर लें तो एवेस्ट कंपनी ये भी काफी पॉपुलर है और खास करके ये चाइनीज मशीन है मार्केट के अंदर, ये चाइना से स्टार्ट हुई और उन्नीस सौ निन्यानवे से मार्केट के अंदर रन कर रही है। और इसके बाद ए एस एम, वाह ये भी काफी पॉपुलर है, A S M P T ये कंपनी का नाम है और इसके भी SMT machine मार्केट के अंदर काफी सारे आते हैं। और खास करके ये जर्मनी से आ, स्टार्ट हुई और ये दो हज़ार आठ से चल रही है। और मार्केट में कुछ कंपनियां ऐसी है जो कि SMT machine इसकी एसएमपीटी की जो है मार्केट के अंदर मिल जाती है देखने को। और इसके बाद अगर हम बात करें तो यूनिवर्सल, वाह यूनिवर्सल जो है ये भी काफी ज्यादा पॉपुलर है अभी के टाइम में और कई सारी कंपनियां में देखने को मिल जाती है। और ये मार्केट के अंदर जो है स्टार्ट हुई यू एस ए से, अमेरिका से ये स्टार्ट हुई। और जो है इसके बाद एटा, एटा की भी काफी ज्यादा पॉपुलर है कंपनियां है SMT machine के लिए। और ये एटा जो है ये भी चाइना से स्टार्ट हुई दो हज़ार ईस्वी में और ये काफी ज्यादा पॉपुलर हो चुका है इतने कम टाइम में। तो ये मुख्य जो है SMT machine बनाने वाली कंपनियां थी। इसके अलावा भी कई सारी कंपनियां हैं जो कि SMT machine बनाती है, जैसे कि हेलर हो गए और जो है जुटजी के हो गए, ये सभी काफी पॉपुलर है। ये मुख्य आठ कंपनियां थी जिसके जिसकी मशीन हमने देखा है, सभी कंपनियां की मशीन मैंने देखा है। आप कौन कौन सी कंपनी की मशीन देखे हैं जरूर हमें कमेंट करके बताएंगे आप कि आपने कौन कौन सी मशीन को देखा है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।